हाँ जी, कैसे हो आप सब? ये ना रात के ग्यारह बज रहे थे। आप सोचोगे ग्यारह बजे रात को कहाँ जा रही हूँ? तो मैंने ना घर पे फ़ोन कर दिया था तो मेरा ना भाई लेने आ गया था। आप देख सकते हो कितना अंधेरा हो रखा है। एक्चुअली ना कल पूरे हमारी लोकेलिटी की लाइट चली गई थी और काफ़ी ज़्यादा मच्छर हो गए थे कमरे में और Vihaan सो गए थे। फिर मैं उसको नींद में ही सूता उठा के ना यहाँ ले आई थी क्योंकि ना इस घर में इन्वर्टर है। तो मुझे लगा कि मच्छरों में बाबू परेशान होएगा। और अब इस चीज़ से ना मुझे ये चीज़ भी समझ आ गई है कि ना मेरे को ना अभी आने वाले दिनों में एक इन्वर्टर भी ख़रीदना पड़ेगा। तो पता नहीं कितने का आता है, मुझे कोई आइडिया नहीं है, बट मैं ले लूँगी क्योंकि मच्छर वगैरह का डर लगा रहता है ना छोटे बच्चे के साथ, कोई मच्छर काट गया, कोई भी डेंगू, मलेरिया, टाइफाइड, पता नहीं क्या क्या चलता रहता है ना। तो टाइफाइड तो वैसे पानी वगैरह की वजह से होता है जहाँ तक मुझे पता है, और जो मलेरिया और डेंगू होता है वो मच्छर की वजह से होता है ना। और यहाँ पे ना मैं सुबह सुबह आ गई थी। एक्चुअली पता है क्या था कि ना Vihaan के लिए कुछ खाने का सामान लेकर जाना था और वहाँ उस घर में कुछ भी नहीं रखा हुआ था। सुबह सुबह जैसे Vihaan उठते हैं ना तो मैं जैसे केला खिला देती हूँ Vihaan को, तो इसीलिए मैं यहाँ पर आ गई थी। मैंने कहा चल मैं थोड़ा सा घर का काम भी निपटा देती हूँ यहाँ का, क्योंकि अब कोई है नहीं तो शांति से काम हो जाएगा, वरना Vihaan करने नहीं देता काम। बेडशीट भी मैं ठीक करके बिछाऊंगी ना, दो मिनट में उसी टाइम उठा के इधर उधर सामान सारा कर देता है। तो यहाँ पे ये दो बेडशीट्स हैं, आप देख सकते हो, जो मैं बेड पे बिछाने लग रही हूँ। ये दोनों बेडशीट ना रात को जब हम सोते हैं ना, मम्मी मैं और Vihaan, तो हम ओढ़ लेते हैं और कई बार हम नीचे भी बिछा देते हैं। तो कुर्सियों पे भी थोड़े से ना कपड़े Vihaan के जैसे धो दिए थे ना, तो वो थोड़े थोड़े गीले थे, तो जैसे होता नहीं रात को पंखे के नीचे सूख जाते हैं, तो इसीलिए कुर्सी पे रख दिए जाते हैं। तो मैंने सोचा चलो मैं यहाँ से अभी थोड़े से कपड़े सूख गए थे तो इनको ना उठा के इनको तय करके लगा देती हूँ। अच्छे नहीं लगते ना कपड़े ऐसे बिना तय करे ऐसे ही पड़े रहते हैं। तो ये Vihaan की कुछ पैंट थी जो धुली हुई थी, तो मैं इनको ना तय करके रख रही थी। और मम्मी ने पता है क्या किया है, जो ये लकड़ी वाला अलमारी का खाना है ना, एक खाना Vihaan के कपड़ों का तैयार कर दिया। मम्मी बोलते मेरे से ना ढूंढे नहीं जाते ऐसे, Vihaan को भी एक छोटी अलमारी की ज़रूरत है। तो इसमें दो खानों में तो राशन पड़ा है और एक खाने में Vihaan के सारे कपड़े रख दिए गए हैं। और आपको दिख रहा होगा थोड़ा सा कमरे में अंधेरा सा हो रखा है, इसका कारण ये है कि मैं दरवाज़ा बंद खोलना भूल गई थी। दरवाज़ा खोलती तो अच्छी खासी रोशनी आ जाती है। जो पीछे आपको बालकनी का दरवाज़ा दिख रहा है ना मेरे पीछे, इसको ओपन करते ही ना बहुत अच्छी रोशनी आती है। और ये मम्मी की चुन्नियाँ हैं, मम्मी के दुपट्टे हैं, मम्मी दुपट्टे लेते हैं ना सूट के साथ, तो वैसे ही कहीं इकट्ठे हो गए थे। और मम्मी आज पता है क्या बोल रहे थे मेरे को, बोलते कि Nidhi अब से ना मैं ना अच्छी मेहनत किया करूँगी यूट्यूब पे। आ, मतलब अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आया करूँगी तैयार हुआ करूँगी अच्छे से मतलब आ, मतलब टिप टॉप रहा करूँगी। ये बात सुन के मुझे बहुत खुशी मिली। मम्मी बोलती मैं सारी सा, हर टाइप की साड़ियाँ तेरे पास जितनी भी रखी है वो भी पहना करूँगी और जितने भी अच्छे अच्छे नए नए सूट है वो सारे पहना करूँगी। अब मैं अपना खुद का ध्यान रखूँगी। पूरी ज़िंदगी ना घर के अंदर अंदर चार दीवारी में ही निकाल दी। मम्मी बोल रहे थे कि अब मैं भी बाहर निकला करूँगी, बाहर घूमा करूँगी। जो मतलब दिल में अच्छा आएगा या फिर अच्छा लगेगा वो किया करूँगी। तो मुझे बात बहुत अच्छी लगी मेरी मम्मी की। मैं भी मम्मी को बोल रही थी, मैंने कहा हाँ मम्मी, ऐसी लाइफ जीनी चाहिए। और ये Vihaan का नीचे का वो है, जो कहते नहीं कपड़े का बना देते हैं ताकि बाथरूम वाथरूम बच्चा करे तो ऐसे ऐसे दो रखे हुए हैं। ये तो मेरी सास ने बना दिए थे उस टाइम, जब मेरा आठवां नौवां महीना चल रहा था ना, उस टाइम Vihaan बाबू के लिए कुछ कपड़े बना दिए थे घर पे ही, लंगोट वगैरह बनाए थे। और यहाँ पे देखिए मैंने कपड़े सारे तय कर दिए और इनको मैं मेज़ पे लगा देती हूँ, तरीके से सेट कर देती हूँ। अब मैं यहाँ पे ना क्या करती हूँ, थोड़ा सा झाड़ू लगा देती हूँ। हमारे ना इस घर में क्या है, थोड़ी छोटी छोटी कीड़ियाँ, चींटियाँ बोलते होंगे, हमारे यहाँ पे कीड़ियाँ बोलते हैं, चींटियाँ बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, पता नहीं कहाँ से आती है। और पता है आपको एक चीज़ और मैं आपको दिखाऊंगी कि ना जितने भी घर है ना यहाँ पे, उन सब में से ये घर बहुत छोटा है। मतलब पीछे का जो ये स्टोर रूम है ना हमारे इस घर का, दूसरे घरों के मुकाबले में छोटा है। मैंने ये चीज़ कल नोटिस करी थी, चलो वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। और पता है कल क्या हुआ रात को, मतलब साढ़े सात बज रहे थे, सात साढ़े सात बज रहे थे। तो इस टाइम ना जैसे शाम के टाइम मैं थोड़ा सा एक दो राउंड लगा लेती हूँ, पार्क में घूम लेती हूँ थोड़ी देर, आधा घंटा घूमती हूँ। तो ना मेरे साथ पता है काफ़ी टाइम से क्या हो रहा था कि मैं एक महीने से ना मैं डेली घूमती हूँ पार्क में, चाहे मैं सुबह घूमूँ चाहे मैं शाम को घूमूँ। तो उस टाइम ना मेरा ना मैं अकेले में घूमती थी, अकेले में घूमती थी तो ना मेरे दिमाग में वो पुरानी यादें घूमती रहती थी, मैं सन्नी के बारे में ही सोचती रहती थी और मेरा मन अजीब सा ख़राब सा हो जाता था। तो कल मैंने क्या किया ना, मैं अपना मोबाइल फ़ोन ले गई साथ में और मैंने अपना यूट्यूब चला के मैं अच्छी अच्छी वीडियोस देखने लग गई और मेरा ना ध्यान बट गया। मतलब मैंने ना मतलब वीडियोस देखने लग गई, अपना घूमे जा रही थी पार्क में और अपना वीडियो देखने लग गई। तो ये मेरे को अच्छी चीज़ लगी, मुझे इससे लगा कि यार अब से ना मैं ना खाली नहीं बैठूंगी और अकेले नहीं बैठूंगी। सबसे बड़ी चीज़, मैं ना अकेले बहुत ज़्यादा रहती हूँ और इसी वजह से ना मेरा मैं कई बार बहुत ज़्यादा दुखी सी नहीं हो जाती, परेशान हो जाती हूँ, क्योंकि मैं अकेले बैठ के सोचने लग जाती हूँ। मैंने अब अपने आप को ना ये आज से ये टास्क दे दिया है कि Nidhi तू कुछ भी काम कर, तू खाली नहीं बैठेगी। अगर तू खाली बैठने से अच्छा है तू मोबाइल में यूट्यूब चलाने लग जाइयो, अगर तेरे को खाली बैठने से तो ये बेटर है, अपना गेम्स खेल लियो, कुछ भी काम करियो, लेकिन तू दस मिनट भी ना खाली अकेले कमरे में ऐसे नहीं बैठेगी। इससे ना बहुत ज़्यादा फिर वही चीज़ों में बंदा घुस जाता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ना झाड़ू लगा दिया था, थोड़ा सा अच्छे से सफ़ाई कर दी थी, थोड़ा नीचे से भी निकाल दिया था कूड़ा। तो ये हमारे पास तो आपको पता है इस घर में एक ही कमरा है, मैनेज करना पड़ता है, बट हमने बहुत अच्छे से मैनेज कर रखा है। मैं मैं बहुत खुश होती हूँ। मम्मी भी यहाँ पे आराम से रहते हैं, मैं भी रहती हूँ, Vihaan बाबू भी रहता है और जब मन करता है हम वहाँ भी चले जाते हैं घर में। आराम से वहाँ पे भी जाती हूँ मैं, दिन में वहाँ पे भी दो चार घंटे मेरे लग ही जाते हैं, निकल ही जाते हैं अच्छे से। और ना कल ना मैं जब वीडियो देख रही थी ना, तब मैं एक वीडियो देख रही थी, उसमें ये बात बोला था कि जितना आपका वज़न होता है, जितना आपका वज़न होता है उतने ही ग्राम्स आपको प्रोटीन ज़रूर लेना चाहिए। जैसे मेरा इस टाइम वज़न सिक्सटी सेवन, सिक्सटी एट लगा लो, सिक्सटी एट के जी है, तो मुझे सिक्सटी एट ग्राम प्रोटीन, एक माइक्रो न्यूट्रिएंट जो होता है वो लेना ज़रूरी होता है शरीर के लिए। तो ये बात मुझे नहीं पता थी और उसमें बता रखा था कि ना हम ना डे टू डे लाइफ में प्रोटीन बहुत कम लेते हैं, बल्कि हमें प्रोटीन अच्छा खासा लेना चाहिए। तो प्रोटीन के काफ़ी अच्छे अच्छे सोर्सेज भी बताए हुए थे, जैसे दालें अच्छे से खानी चाहिए हमें, डेली दो कटोरी दाल खानी चाहिए, सोयाबीन खाना चाहिए, दही खानी चाहिए, इस तरीके की अच्छी अच्छी चीज़ें बता रखी थी। तो मैं अब थोड़ा सा उनको फॉलो करूँगी। और ये देखिए मैंने कमरे की सफाई कर दी थी और देखो Vihaan बाबू की कुर्सी मैंने कहाँ रखी हुई है, ऊपर है ना, अलमारी के ऊपर रख दी है। तो ये देखो इतना ज़्यादा तो नहीं कहती साफ बिल्कुल प्रॉपर कर दिया, पर इतना काम चलाऊ सा हो गया है ना, अब ठीक लग रहा है ना दिखने में।
तो जी काम पूरा हो गया था। आ, मतलब वैसे ही ऊपर ऊपर से थोड़ी सफाई कराई ताकि आ, मम्मी आएंगे ना थोड़ा घर मम्मी को भी अच्छा लगेगा, थोड़ा ठीक मिले। और ये देखिए ये बैग मैंने लिया है छोटा सा, इसमें क्या है मैं आपको दिखा देती हूँ। हाय एक काम करती हूँ वहाँ जाके ही दिखा दूँगी, घर जाके दिखाती हूँ आपको। वैसे मैं बता देती हूँ इसमें थोड़े से फ्रूट्स हैं, Vihaan के लिए लेके जा रही हूँ क्योंकि वहाँ सो के उठेगा ना Vihaan तो थोड़ा सा कुछ खा लेगा। और <laughs> इसके अलावा मैं आज ना जानना चाह रही हूँ कि मेरा घर यहाँ से वो वाला घर, अगर मैं पैदल थोड़ी अच्छी स्पीड में, मतलब भागूंगी नहीं, सिर्फ चलना है मुझे, लेकिन मैं देखना चाहती हूँ कि अगर मैं अच्छे से थोड़ा जल्दी जल्दी चलूँ तो मैं कितनी देर में पहुँच सकती हूँ। तो मैं टाइम देख लेती हूँ, एक सेकंड रुकिए, ट्राईपोड में ही देखती हूँ। सात बज के ग्यारह मिनट हो गए और अब मैं शुरू करती हूँ चलना, ठीक है, सात बारह पे करती हूँ, ठीक है, फिर पता चलेगा कितने मिनट का रास्ता है वहाँ तक का। तो टाइम देखूँ दोबारा से, होने वाले हैं सात बारह। तो मैं स्टार्ट कर रही हूँ और वहाँ पहुँच के आपको बताती हूँ कितने बजे पहुँचती हूँ मैं वहाँ पर, ठीक है, मिलते हैं। मैं पहुँच गई हूँ और सात बज के बाईस मिनट हो गए हैं। इसका मतलब पूरे दस मिनट का रास्ता है अगर मैं पैदल पैदल ठीक ठाक मतलब अच्छे से आराम से जा, आराम आराम से या थोड़ी सी स्पीड में चलती हूँ तो दस मिनट में मैं अपना घर पहुँच जाती हूँ इधर। ओए!
<laughs> बाबू है बालकनी में दिखा नहीं सकती अभी पैंट नहीं पहन रखी। पैंट पहन के मिलवाती हूँ। ये रहे Vihaan बाबू जस्ट अभी सोकर उठे हैं बाबू। तो ये देखिए ये फ्रूट्स थे। एक सेकंड मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ रखे हैं अभी। ये सारे हैं जो मैं लेकर आई हूँ।
हम अपने लव्ड वंस को जिनसे भी हम प्यार करते हैं, जिनको हमने अपनी ज़िंदगी में खोया है, उनको कभी नहीं भूल सकते। हम कभी मूव ऑन नहीं कर सकते उस चीज़ से, लेकिन we have to move forward. हमें उस चीज़ को दिल में रख के हमें आगे बढ़ना होता है लाइफ में और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पूरी करनी होती है और अपने आपको भी ऐसा बनाना होता है कि आपकी लाइफ में थोड़ा सा प्यार आए या आपको थोड़ा सा प्यार मिले या खुद से थोड़ा सा प्यार करना पड़ता है। तो मैं भी एक एक दिन करके अपनी अपने आप को और स्ट्रॉन्ग बना रही हूँ। हर रोज़ मैं कोशिश करती हूँ कि नहीं, मुझे निधि पहले से बेहतर बनना है और और मज़बूत बनना है। हर दिन एक एक दिन करके मैं और मज़बूत बन रही हूँ और आपको आने वाले टाइम में और स्ट्रॉन्ग बन के दिखाऊँगी और आपके लिए नहीं, खुद के लिए स्ट्रॉन्ग बनूँगी। तो चलिए इस वीडियो का मैं एंड कर रही हूँ। बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा। <laughs> Bye bye.